स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ScoreMax पर। और आज की इस वीडियो में मैं कवर करूंगा आपकी MCO-5 की Unit 6 Statement of Change In Financial Position। तो इस यूनिट में आपका जो पहला टॉपिक आता है वो है need for change in financial position. तो इस टॉपिक के अंदर एक ही पॉइंट को एक्सप्लेन किया गया है जो इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है कि हमारे पास जो पहले एक फंड फ्लो स्टेटमेंट हुआ करती उसको चेंज कर कर अब हम कौन सी यूज़ करते हैं, कैश फ्लो स्टेटमेंट। तो कैसे चेंज हुई, किस कह सकते हैं किस स्टैंडर्ड के हिसाब से इसको चेंज किया गया वो देखते हैं। तो accounting standard revised 3 has made fund flow statement redundant and prescribed cash flow statement. तो हमारा जो भी कह सकते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 था उसको रिवाइज कर कर हमारी जो फंड फ्लो स्टेटमेंट थी उसको रिडंडेंट कर दिया गया, मतलब उसको ख़त्म कर दिया गया और उसकी जगह एक नई फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रेस्क्राइब किया गया, जिसको क्या बोला गया, कैश फ्लो स्टेटमेंट। अब हमने उसको चेंज तो कर दिया, बदल तो गया, लेकिन इसके बाद भी हम आज भी फंड फ्लो स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। तो fund state, fund flow statement का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं, इसका क्या मीनिंग है, वो सब चीज़ देखेंगे हम। So fund flow statement provide some further insights into the balance sheet and particularly show how the firm is able to get money and take up several activity. तो बेसिकली आपका जो फंड फ्लो स्टेटमेंट है ये आपको बताता है कि अगर आपकी कोई फर्म है तो उसने किस किस सोर्स से कहाँ कहाँ से फाइनेंस को, अपने फंड्स को कलेक्ट किया है और उसका किस तरह यूज़ किया है। तो ये बेसिकली वर्क रहा करता आपके फंड फ्लो स्टेटमेंट का। It is possibly to know what a kind of funds mix that a firm is using, particularly a comparison of internal and external debts. तो वही चीज़ है कि इन्होंने कह दिया ना कि आपको कहाँ से फंड्स कलेक्ट किया है, तो उस चीज़ के बारे में भी आपको फंड फ्लो स्टेटमेंट बताता था। जैसे ना मैं बात करता हूँ किसी कंपनी को 100 रुपीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो कंपनी क्या करेगी, कंपनी एक ही सोर्स से तो सारे पैसे को कलेक्ट नहीं करेगी, तो उसके बाद दो सोर्स होते हैं, एक होता है इंटरनल सोर्स, दूसरा होता है एक्सटर्नल सोर्स। अब इंटरनल में क्या क्या आते हैं, इंटरनल में आते हैं आपके जो भी शेयर होते हैं, चाहे आपके इक्विटी शेयर, चाहे आपके प्रेफरेंस शेयर, चाहे आपके रिटेन्ड अर्निंग, मतलब वो सोर्स जो आपके खुद के हैं, आपकी कंपनी के हैं, जो उसके ऑनर्स के हैं। अगर वहाँ से आप फंड कलेक्ट कर रहे हो तो आपके इंटरनल सोर्स हैं, अगर आप बाहर से लोन ले रहे हो, डेप्ट ले रहे हो, तो वो आपके एक्सटर्नल सोर्स हैं। तो हो सकता है किसी कंपनी ने इंटरनल सोर्स के थ्रू 60 रुपीज़ कलेक्ट कर लिए और एक्सटर्नल सोर्सेज के थ्रू 40 रुपीज़ कलेक्ट कर लिए। तो ये हमें किससे पता लगता था, फंड फ्लो स्टेटमेंट से हमें पता लग पाता था कि अगर कोई कंपनी है तो उसने इंटरनल फंड कितने यूज़ कर रखे हैं, एक्सटर्नल फंड कितने यूज़ कर रखे हैं।
Fund flow statement can also be used in know how the resources raised and used. Exactly same वही आपके ऊपर की बात है कि इसका यूज़ इसलिए भी करते थे, इसलिए भी इसका कह सकते बेनिफिट था कि इससे हमें पता लग जाता था कि हम रिसोर्सेज को कहाँ कहाँ से रेज कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा अगर मैंने सिक्सटी रुपीज़ रेज करे हैं तो कहाँ से रेज करें, इंटरनल से। इंटरनल में भी किस सोर्स का यूज़ करा है, मैंने इक्विटी का, मैंने प्रीफरेंस शेयर का, मैंने या कह सकते हैं रिटेन्ड अर्निंग का, या एक्स वाई जेड कोई भी सोर्स जो इंटरनली मेरी ऑर्गेनाइजेशन का था या एक्सटर्नली अगर मैंने बाहर से लोन लिया है। And it is possible to examine how healthy the financial policies of firms. अब जब हम फंड फ्लो स्टेटमेंट देखते हैं तो हम ये भी देखते हैं कि कितना पैसा हमारे पास आ रहा है फंड और उसको हम किस तरह यूज़ कर रहे हैं। हो सकता है किसी कंपनी ने हंड्रेड रुपीज़ फंड्स को रेज किया और उसको इन्वेस्ट कर दिया किसी कंपनी के अंदर, किसी कह सकते हैं किसी नए प्रोडक्ट के अंदर, और उसके साथ उसने एक साल के अंदर उस हंड्रेड रुपीज़ की जो इनकम थी जो उसने लगाए थे उसको हंड्रेड प्लस कर दिया, मतलब उसने उसको दो सौ रुपये बना दिए। अब ये दिखाएगा कि मतलब फाइनेंशियल जो पॉलिसीज़ है उस कंपनी की बहुत अच्छी है, वो सही तरह से अपने लोन्स को या अपने फंड्स को कलेक्ट कर रही है, वो किन सोर्सेज का यूज़ करती है कलेक्ट करने के लिए। अगर कोई कंपनी है नई नई स्टार्ट हुई है तो ऐसे सोर्स यूज़ करेगी जहाँ पर उसे जिनसे पैसे ले उनको पैसे देने ना पड़े अगर प्रॉफिट अर्न ना करे, तो वहाँ पर वो इंटरनल सोर्स का यूज़ करेगी, शेयर इशू कर देगी। शेयर में है कि अगर प्रॉफिट अर्न कर रही है कंपनी तब तो देगी अपने शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट, अगर नहीं कर रही तो उसे कुछ नहीं देना पड़ेगा। वहीं पर अगर कोई नई कंपनी है, प्रॉफिट अर्न नहीं कर रही, उसने एक्सटर्नल डेप्ट ले लिया है, बाहर से लोन ले लिया है, तो कंपनी प्रॉफिट अर्न करे या ना करे उसको तो पे करना पड़ेगा ना। तो ये, ये भी शो करता है आपका फंड फ्लो स्टेटमेंट कि कंपनी का जो फाइनेंशियल पॉलिसीज है वो कितनी हेल्थी है। तो ये तो था आपका फंड फ्लो स्टेटमेंट, और इसको चेंज कर कर अब आपका जो कैश फ्लो है उसको यूज किया जाता है according to accounting standard revise three के हिसाब से। अब इसके बाद देखते हैं कि statement of change in financial position, कि अब स्टेटमेंट ऑफ चेंज होता क्या है। तो अगर बेसिकली मैं बात करूँ statement of change, so statement of change in financial position is a statement which outlines the causes of a change in financial position of a company during a accounting period. Statement of change क्या है? एक स्टेटमेंट है आपकी, एक फाइनेंशियल पोजीशन है आपकी कंपनी की जो बताती है अगर आपके पास कैश कम हुआ है, आपके पास प्रॉफिट कम हुआ है, आपके पास सेल्स कम हुई है, मतलब कोई भी आपका जो एसेट्स है, फाइनेंशियल पोजीशन आपकी कंपनी की अगर अप डाउन हो रही है तो क्यों हो रही है, उसका रीज़न क्या है। जैसे अगर किसी कंपनी की last year, last year profit मैं मान लेता हूँ हंड्रेड सी आर का था और करंट ईयर उसका जो प्रॉफिट हुआ है नाइन्टी फाइव सी आर का है, तो इसके बीच में जो फाइव सी आर का डिफरेंस है ये क्यों आया है, क्या रीज़न है, क्या कॉजेज है इस चेंज के आने के लिए इस फाइनेंशियल पोजीशन के अंदर एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर, लाइक वन ईयर, वन आपका फिस्कल ईयर। तो उन चीज़ों को जो एक्सप्लेन करता है, उनके कॉजेज को जो आउटलाइन करता है, वही होता है आपका स्टेटमेंट ऑफ चेंज।
Basically जब आपकी फाइनेंशियल पोजीशन चेंज होती है तो क्यों चेंज हो रही है, उन कॉजेज को आउटलाइन करता है आपका Statement of Change. These causes are reflected in the movement of funds with inflow and outflow of funds during the period. Therefore, it is called fund flow statement, in which the flows are shown as sources of funds and the outflows are shown in the application of funds or uses of funds. तो आप देखते हैं कि आपका जो रिफ्लेक्ट, अब जो भी कह सकते हैं आपका जो भी मूवमेंट हो रहा है फंड्स का, फंड्स की मूवमेंट दो ही हो सकते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। या तो फंड आपकी कंपनी के अंदर आ रहा है, जैसे कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन, अब दो ही चीज़ हो सकती है आपके ऑर्गेनाइजेशन में फंड्स के, या तो आप फंड्स बाहर से कलेक्ट करोगे या आपकी कंपनी से फंड्स बाहर जाएँगे। दो ही, अ, मूवमेंट हो सकते हैं किसी भी फंड्स के किसी भी स्पेसिफिक ड्यूरेशन में, किसी भी स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर। तो इसे हम क्या कहते हैं, फंड फ्लो स्टेटमेंट। मतलब एक ऐसी स्टेटमेंट जो हमें बताती है कि हमारा पैसा कहाँ आ रहा है, कहाँ जा रहा है और किस रीजन से आ जा रहा है। मतलब एग्जैक्टली द डिफरेंस कि हमारा कितना आया कितना गया, उसके बीच में डिफरेंस कितना है, हमारी पोजीशन कितनी है। सो द हमारा कह सकते हैं जो आउटफ्लो होता है फंड का और जो इनफ्लो होता है फंड्स का ड्यूरिंग अ स्पेसिफिक पीरियड, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं फंड फ्लो स्टेटमेंट। मतलब फंड कैसे फ्लो कर रहा है, वो आउटफ्लो कर रहा है या इनफ्लो कर रहा है। अब अगर हम इनफ्लो की बात करेंगे, ये मेरा ऑर्गेनाइजेशन है, इनफ्लो का मतलब क्या है, मेरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर फंड्स आ रहे हैं। तो कहाँ से आएँगे फंड्स, मेरे पास दो ही मेथड है, या तो इंटरनल या फिर एक्सटर्नल। दो मेथड से ही पैसा मेरी कंपनी के अंदर आ सकता है। अब अगर मेरी कंपनी से फंड्स जा रहे हैं तो जाने का मतलब क्या है, या तो मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, या मैं कहीं अपनी पेमेंट कर रहा हूँ, या मैं अपनी जो डेली रिक्वायरमेंट होती है उनको पूरी कर रहा हूँ, मतलब उस फंड का कहाँ यूज़ कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ दिखाएगा आपका फंड फ्लो स्टेटमेंट। दो चीज़ दिखाता है, कहाँ से पैसा आ रहा है, कहाँ से पैसा जा रहा है। The difference between the two inflows and outflows indicate the net changes, increase or decrease in the position of funds during a accounting period. और ये किस चीज़ को शो करता है, आपका इनफ्लो, आपका आउटफ्लो। अब आप एग्जांपल देखिए कि आपकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर हंड्रेड रुपीज़ का इनफ्लो हुआ, ठीक है, और उसी स्पेसिफिक साल के अंदर आप हम बात कर रहे हैं 2022 की, ठीक है, 2022 के अंदर आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हंड्रेड रुपीज़ तो आए और आपकी कंपनी से सिर्फ एट्टी रुपीज़ आउटफ्लो हुए। तो कितने का डिफरेंस है इन, इन दोनों के बीच में? इन दोनों के बीच में ट्वेंटी रुपीज़ का डिफरेंस आ रहा है आपके इनफ्लो के अंदर, आपके आउटफ्लो के अंदर। एक तरह से आपकी कंपनी की अभी पोजीशन बता रहा है कि आपके पास करंट ईयर में कितना फाइनेंस, कितना फंड अवेलेबल है, क्या पोजीशन आपकी कंपनी के अंदर अकाउंटिंग पीरियड के अंदर आपके फंड्स की।
सो आपका जो कह सकते हैं जो आपका इनफ्लो होता है, आपका जो आउटफ्लो होता है, ये दिखाता है कि आपकी कंपनी के अंदर फंड्स किस तरह चेंज हो रहे हैं। अभी अगर मैं कह दूं कि जो हंड्रेड रुपीज़ आए थे इसको मैं कह दूं टू हंड्रेड रुपीज़, तो जैसे मैं इस चेंज को करूंगा मेरे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर मेरे पास वन ट्वेंटी रुपीज़ का चेंज, वन ट्वेंटी रुपीज़ की जो पोजीशन होगी फंड्स की आ जाएगी। अभी अगर मैं कहता हूँ मेरा जो आउटफ्लो है वो एटी की जगह वन एटी कर दूँ तो फिर से मेरे पास सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ की फाइनेंशियल पोजीशन बचेगी, फंड्स की पोजीशन बचेगी मेरी कंपनी के अंदर। तो ये शो करता है कि आपकी क्या पोजीशन है फंड्स की एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में, लाइक जैसे मैंने दो हज़ार बाईस की बात करी है तो वो शो करेगा। तो ये था आपका statement of change in financial position. अब इसके बाद हम बात करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ फंड्स कि फंड्स होता क्या है। तो अगर आपने फंड्स की बात करते हैं, बेसिक फंड्स हम क्या समझते हैं, हम समझते हैं कैश या ऐसी कोई असेट्स जिसका हम कैश के बराबर लेके चल सके। The balance sheet gives a view for the sources from which the firm is acquire its funds and the uses which the firms had made of these. तो अगर हम बैलेंस शीट की बात करें, वहां पर सबसे पहले हमें देखने को मिलते हैं हमारे फंड्स। बैलेंस शीट एक तरफ तो दिखाती है कि हमारे पास फंड्स आ कहाँ कहाँ से रही हैं, लाइक कि मैंने कोई कैपिटल इंट्रोड्यूस करी है, मैं कैश लेकर आया हूँ, मेरा बैंक बैलेंस है, या मैंने किसी पार्टनर को अपनी कंपनी के अंदर एंटर कराया है। तो मतलब वो तो दिखाता है कि मैं फंड्स कहाँ कहाँ से लेके आया, और दूसरी साइड क्या शो करते हैं कि मैंने उन फंड्स को कहाँ यूटिलाइज किया, कहाँ उनको इन्वेस्ट किया, कहाँ उनका यूज़ किया। तो एक फर्म्स के पास फंड्स को कलेक्ट करने के लिए बहुत सारे सोर्सेज अवेलेबल होते हैं। तो बेसिकली हम जो यूज़ करते हैं, कोई भी कंपनी है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, कोई बिजनेस है, दो तरह के फर्म्स, फंड्स को यूज़ करती है इनको कलेक्ट करने के लिए। दो तरह की हम इनकी कैटेगरी करते हैं। तो एक होता है आपका लॉन्ग टर्म फंड्स, एक होता है आपका शॉर्ट टर्म फंड्स। तो अगर हम लॉन्ग टर्म फंड्स के अंदर बात करते हैं, मतलब जिनको एक साल से ज़्यादा के लिए यूज़ किया जाता है, तो इसके अंदर आपके बेसिकली इक्विटी शेयर कैपिटल, आपके प्रेफरेंस शेयर कैपिटल्स, या आपके फंड्स फ्रॉम ऑपरेशंस, या आपके लॉन्ग टर्म लोन्स, ये सब आ जाते हैं जो एक साल से ज़्यादा के लिए होते हैं। और इसी के साथ साथ अगर कोई कंपनी शॉर्ट टर्म फंड्स को कलेक्ट कर रही है तो उसमें क्या करेगी, हो सकता है वो सप्लायर से क्रेडिट ले ले कि हाँ अभी मेरे पास गुड्स को परचेज करने के पैसे नहीं है, आप मुझे गुड्स डिलीवर कर दो, जैसे ही सेल्स होएगी इनकी मैं इनको आपके पैसे रिटर्न कर दूंगा, आपकी पेमेंट आपको वापस कर दूंगा। या हो सकता है वो कोई शॉर्ट टर्म बोरोविंग कर ले, हो सकता है दो महीने तीन महीने के लिए। तो आपने देखा कि आपके पास दो तरीके के फंड होते हैं, एक होते हैं शॉर्ट टर्म फंड्स, एक होते हैं long term funds. Short term के अंदर हम कह सकते हैं आपके क्रेडिट सप्लायर्स है, शॉर्ट टर्म बोरोविंग है, ये सब साथ आते हैं। और लॉन्ग टर्म के अंदर आपके equity share capital, preference share capital, fund provide by operations या आपके लॉन्ग टर्म लोन्स हैं, ये सब कुछ आ जाते हैं।
So the term funds is broader compare to term cash. तो आप ये भी कह सकते हैं आपका जो कैश है फंड इससे कहीं ज़्यादा ब्रॉडर है, क्योंकि कैश तो सिर्फ एक सिंगल प्रोडक्ट हो गया, सिंगल थिंग है, ये सिर्फ कैश होगा। लेकिन फंड्स के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं जो कि आपके कैश नहीं होते, लेकिन फिर भी वो कैश के बराबर या इससे बेटर ही ब्रॉडर होते हैं। For instance, when a firm sells goods on credit, अगर अब कोई कंपनी अपने गुड्स को क्रेडिट पर सेल कर रही है तो यहाँ पर क्या है, there is no cash flow, मतलब यहाँ पर कोई भी कैश फ्लो नहीं हुआ, ना हमारे पास पैसा आया ना हमारे पास पैसा गया। And cash flow statement ignore such transaction. तो यहाँ पर क्या करती है, हमारी जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है वो इन चीज़ों को इग्नोर कर देगी, क्योंकि कैश फ्लो सिर्फ उन्हीं चीज़ों को रिकॉर्ड करती है जब आपके पास कैश के रिगार्डिंग कोई ट्रांजेक्शन होती है। लेकिन जब हम बात करेंगे फंड के अंदर, तो फंड इस चीज़ को इंक्लूड करेगा, इस चीज़ को रिकॉर्ड करेगा, क्योंकि बेशक आपके पास कैश नहीं आया है लेकिन आपने गुड्स को तो सेल्स करा है, चाहे आपने क्रेडिट बेस पे किया हो चाहे आपने डेबिट बेस पर किया हो। The concept of fund simply denotes where there is any change in balance sheet items at aggregate level and such changes leads to increase in funds or decrease in funds. Simply funds आपके वही हैं कि दिखाता है कि आपकी बैलेंस शीट के अंदर कोई आइटम एक एग्रीगेट लेवल से चेंज हो रहा है, मतलब हमारे पास कोई चेंज, अ, कह सकते हैं मेरे पास, अ, बैंक की या कह सकते हैं मेरे पास कैश जो था 1 लाख था, अगर वो चेंज हो रहा है तो क्यों चेंज हो रहा है, कितना चेंज हो रहा है, उन सभी चीज़ों को हम किससे डिनोट करते हैं, अपने फंड्स के थ्रू डिनोट करते हैं। तो बेसिकली आपका फंड्स क्या है, एक चेंज है जो कि शो करता है बैलेंस शीट के अंदर आपके जो भी आइटम्स हैं वो कितने चेंज हो रहे हैं, वो इंक्रीज हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं। अब कौन कौन सी चीज़ें डिक्रीज होती है, इंक्रीज होती है, कौन सी चीज़ें हमारे कह सकते हैं कैश फ्लो को इफेक्ट करती है, कौन सी चीज़ें हमारे फंड फ्लो को स्टेटमेंट को इफेक्ट करती है, तो उन चीज़ों के बारे में देख लेते हैं। The following are certain activities which do not affect fund flow statement and any effect that arise out of this activity will be restricted to working capital statement. तो ये कुछ ऐसी एक्टिविटी हैं जो कि कह सकते हैं हमारे फंड फ्लो को इफेक्ट नहीं करती। लाइक आपका कलेक्शन ऑफ बिल्स रिसीवेबल, मतलब बिल्स रिसीवेबल क्या है, आपने किसी लास्ट ईयर का बिल्स को कलेक्ट किया है, तो उन चीज़ों को हम फंड फ्लो में इग्नोर कर देते हैं। पेमेंट ऑफ बिल पेबल्स, ये भी आपकी कोई अलग पेमेंट है, इसको भी इग्नोर कर देंगे। Purchase of raw material for cash on और क्रेडिट बेसिस, इसको भी हम इग्नोर करेंगे। Sale of goods on cash on credit basis except for the profit and loss component. मतलब यहाँ पर क्या देख रहे हो, यहाँ पर ही कुछ ऐसी स्टेटमेंट हैं जो कैश के रिगार्डिंग बात कर रही हैं, तो इन चीज़ों को हम इग्नोर कर देते हैं फंड फ्लो स्टेटमेंट के अंदर।
The above items normally affect cash flow statement. Exactly क्योंकि जब हमारी सारी सारी ट्रांजेक्शन कैश की थी ऊपर की तो कैश फ्लो को ही इफेक्ट करेंगी। There are several items which affects fund flow and not cash flow. अब इसके साथ ही साथ हमारे पास कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो फंड फ्लो को इफेक्ट करेंगी लेकिन कैश फ्लो को इफेक्ट नहीं करेंगी। नॉर्मली यहाँ पर हम कह सकते हैं, अ, क्रेडिट का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहला है कि सेल और purchase of goods on credit basis, purchase of fix assets on credit basis, expenses incurred but not paid, expenses हो चुके हैं बट आपने पे नहीं करे हैं तो ये भी आपके फंड फ्लो को इफेक्ट करेंगी। Income accrued but not receive, अगर रिसीव हो जाती तो कैश फ्लो में चली जाती, उसको इफेक्ट करती है, जब रिसीव नहीं हुई है तुम्हारे फंड फ्लो को इफेक्ट कर रही है। Changes in the value of closing stock, ये भी आपके कैश फ्लो को इफेक्ट कर रही है। तो देखो जब आप देखोगे कि अगर आपकी कोई कैश के रिगार्डिंग ट्रांजेक्शन हो चुकी है तो वो इफेक्ट करेगी आपके फंड फ्लो को। अगर ऐसी कोई ट्रांजेक्शन है जो हुई नहीं है कैश के टर्म्स में होनी है तो वो इफेक्ट करेगी आपके फंड फ्लो को। There are several items which affect both fund flow and cash flow statement. अब कुछ ऐसी भी हैं जो आपकी दोनों चीज़ों को इफेक्ट करती हैं, आपके कैश फ्लो को भी आपके फंड फ्लो को भी। लाइक आपने कोई नई इक्विटी इशू करी है तो वो इफेक्ट करेगी। आपने कोई फ्रेश लोन या रीपेमेंट करी है किसी लोन की तो वो है purchase of fix assets by paying cash, cash sales and purchases, cash expenses. तो ये सारे कुछ ऐसे फैक्टर्स थे जो आपके कैश फ्लो को भी और आपके फंड फ्लो को दोनों को इफेक्ट करते हैं। तो आपने यहाँ पर क्या देखा, अगर मैं बात करता हूँ फंड फ्लो की, तो फंड फ्लो में एक तरह से मैं बात करूँगा सिर्फ क्रेडिट की, या वो इनकम जो इनकम हुई नहीं है, एक्रूड कह सकता हूँ, या कह सकता हूँ कि मैंने खर्चे कर दिए हैं बट अभी तक मैं, मैंने पे नहीं करे हैं, मैंने चीज़ों का यूज़ कर लिया है, मैंने पेमेंट नहीं करी है, मैंने सर्विस दे दी है लेकिन मेरे को अभी पेमेंट नहीं मिली है, तो वो सारी चीज़ तो इफेक्ट करती हैं आपके फंड फ्लो को। लेकिन जब मैं बात करता हूँ कैश पेमेंट की, किसी भी बेस पर हो सकती है, तो वो इफेक्ट करेगी मेरे कैश फ्लो को। तो कैश फ्लो के अंदर मैं बात करता हूँ सिर्फ आपकी कैश ट्रांजेक्शन्स की, कैश के इनफ्लो और कैश के आउटफ्लो के बारे में। तो ये कुछ ऐसी ट्रांजेक्शन्स थी जो आपके कैश फ्लो और आपके फंड फ्लो को इफेक्ट करती हैं। आपको ये ट्रांजेक्शन एक तरह से याद कर लेनी है, समझ लेनी है। कई बार एग्जाम्स में same as it is in equations को दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी आपके कैश फ्लो को इफेक्ट कर रही है और कौन सी आपके फंड फ्लो को इफेक्ट कर रही है। अब नेक्स्ट आपका कि फ्लो ऑफ फंड, इसको देखते हैं कि flow of fund means change in fund position. इसका मतलब क्या है कि मतलब चेंज इन फंड पोजीशन। अब कोई भी कंपनी है उसका एक इनफ्लो बनता है एक आउटफ्लो बनता है। अब ये क्या दिखा रहा है कि कितना पैसा उसके पास आ रहा है, कितना पैसा उसके पास, मतलब जो कितना फंड है उसके पास जा रहा है। तो fund of flow, flow funds मतलब यही है कि हमारी जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो किस तरह चेंज हो रही है और change in the net working capital. अब वर्किंग कैपिटल का कॉन्सेप्ट क्या है, इसमें हम दिखाना होता है कि हमारे पास करंट असेट्स के अंदर से अगर हम करंट लाइबिलिटीज को माइनस कर दें तो जो भी हमारे पास बैलेंस बचता है वही हमारा वर्किंग कैपिटल होता है। तो क्योंकि देखो जब आपके पास इनफ्लो आपकी कह सकते हैं आपकी करंट असेट्स हो गई, आउटफ्लो आपकी करंट लाइबिलिटीज हो गई, तो करंट असेट्स के अंदर अगर करंट लाइबिलिटी को आप माइनस करोगे, मतलब इनफ्लो से आउटफ्लो को माइनस करोगे तो आपकी वर्किंग कैपिटल ही आती है। तो किस तरह चेंज हो रही है, तो वही होता है आपका flow fund. Whenever there is a change in the funds, it is presumed that flows of funds had taken place. अब देखा जाता है कि अगर कोई भी फंड चेंज हो रहा है, लाइक आपका इनफ्लो, लाइक आपका आउटफ्लो, तो वहां पर ये मान लिया जाता है कि अब आपके पास जो भी फंड्स थे कहीं ना कहीं वो मूवमेंट कर रहे हैं। The flow of fund can be in the form of inflow, या तो फंड आपके पास आएगा, आपके ऑर्गेनाइजेशन में आएगा, या आपकी ऑर्गेनाइजेशन से फंड आउटफ्लो हो जाएगा, बाहर चला जाएगा। अब अगर आपकी कंपनी के अंदर इनफ्लो हो रहा है फंड तो इंक्रीज करेगा आपकी वर्किंग कैपिटल को। अगर आउटफ्लो हो रहा है फंड आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर तो डिक्रीज करेगा आपकी वर्किंग कैपिटल को। ओके, अब नेक्स्ट है कि fund of flow will take place if a transaction involve, कि आपका फंड ऑफ फ्लो होता कहां पर है, किस कंडीशन में ये ट्रांजेक्शन्स होती हैं। तो अगर किसी एक ट्रांजेक्शन के अंदर involve change in current items and change in non current item, अगर किसी एक ट्रांजेक्शन के थ्रू आपके करंट और आपके नॉन करंट दोनों आइटम्स के अंदर कोई चेंजमेंट आता है तो वहां पर आपका फ्लो ऑफ फंड्स आपको देखने को मिलेगा। अब नॉन करंट आइटम्स के अंदर आप क्या क्या इंक्लूड करोगे, चाहे वो आपकी नॉन करंट असेट्स हो, चाहे आपकी नॉन, नॉन करंट लाइबिलिटीज हो। इसी तरह करंट आइटम्स के अंदर आप क्या देखोगे, करंट आइटम्स के अंदर आप देखोगे चाहे आपकी करंट असेट्स हो चाहे करंट लाइबिलिटी हो। There will no change in net working capital, या आप उसे फंड फ्लो भी कह सकते हैं, if a transaction involve only the current items और only the non current items. अगर किसी एक ट्रांजेक्शन के थ्रू आपके सिर्फ करंट आइटम चेंज हो रहे हैं या सिर्फ आपके नॉन करंट आइटम चेंज हो रहे हैं तो उस कंडीशन में आपका जो फ्लो फंड है, आपका जो वर्किंग कैपिटल है, वो देखने को नहीं मिलेगा। इसके अंदर कोई भी चेंज, कोई भी कह सकते हैं, अ, चेंज नहीं आएगा। In other words, transaction involves a fixed assets, fixed liability in one hand and the current assets, current liability on the other hand will alone result in a flow. वही है कि अगर आपके फिक्स असेट्स, फिक्स लाइबिलिटी हो एक तरफ और दूसरी तरफ आपके करंट असेट्स, करंट लाइबिलिटी हो दूसरे पार्ट में एक ही ट्रांजेक्शन के, तो वहां पर आपका जो फ्लो ऑफ फंड है वो आपको देखने को मिलेगा या इसके अंदर जो चेंजमेंट है वो भी आपको शो हो जाएगा। तो ये था आपका फ्लो ऑफ फंड।
अब आपके पास कौन-कौन से सोर्सेज होते हैं इन फंड्स के और कहाँ-कहाँ आप इनका यूज़ करते हैं। तो अगर हम सोर्सेज की बात करें फंड्स के, तो फंड्स को यहाँ पर, अ, फर्दर और कह सकते हैं एक्सप्लेन किया गया है। तो यहाँ पर आपके पास दो पार्ट हैं फंड्स के, एक है एक्सटर्नल सोर्स, दूसरा है आपके पास इंटरनल सोर्स। अब एक्सटर्नल सोर्स क्या हो गए? एक्सटर्नल सोर्स वो हो गए जो कंपनी के नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन के नहीं है, हम बिजनेस के आउटसाइड से उन सोर्सेज के थ्रू फंड्स को कलेक्ट कर रहे हैं। तो लाइक हो सकता है आपने कोई कैपिटल रेस कर ली हो बाहर से, हो सकता है आपने कोई लॉन्ग टर्म बोरोविंग ले ली हो, आपने अपनी फिक्स असेट्स को सेल कर दिया हो एंड लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। तो ये तो सब क्या थे, आपके आउटसाइडर्स फंड थे जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आते हैं। तो ये होते हैं एक्सटर्नल फंड्स। अब इंटरनल फंड्स क्या होते हैं, जो कि आप इंटरनली जनरेट करते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इसके अंदर आ जाता है आपका equity fund, equity share capital, आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, आपका कह सकते हैं रिजर्व, आपके रिटेन्ड अर्निंग, ये सारे पार्ट होते हैं आपके किसके, इंटरनल सोर्सेज के। अब बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ फंड्स, मतलब क्या रिक्वायरमेंट होती है इन फंड्स की, इनकी क्या ज़रूरतें होती हैं। It may be noted that all funds raised through long-term sources are not necessarily applied for a financing the increase in net working capital. अब ज़रूरी तो नहीं है कि अगर मैंने लॉन्ग टर्म से या किसी भी सोर्स से फंड्स को रेज किया है तो मैं सारे के सारे फंड्स का यूज़ करूँ अपनी कैपिटल को, एक तो कह सकते हो जो मेरी वर्किंग कैपिटल है उसको इंक्रीज करने के लिए, क्योंकि मैं जितना भी फंड्स को कलेक्ट करता हूँ उससे मैं क्या करता हूँ, कुछ अपनी असेट्स को परचेज कर लेता हूँ, अपने जो मेरे पास डिबेंचर्स होते हैं उनका रिडेम्पशन कर लेता हूँ, अपने प्रेफरेंस शेयर्स का रिडेम्पशन कर लेता हूँ, अपने डिविडेंड्स की पेमेंट कर देता हूँ, अगर कोई लॉस हो रखा है तो उसको कवर कर लूँगा। अब इन सबको करने के बाद मेरे पास कुछ आइडियल मनी रह जाती है जिसका यूज़ मैं अपने पास सेविंग में रख लेता हूँ, अगर फ्यूचर में रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो ही मैं उस फंड का यूज़ करूँगा। तो एप्लीकेशन ऑफ फंड क्या है कि जब भी हम फंड्स को कलेक्ट करते हैं लॉन्ग, लॉन्ग टर्म सोर्सेज का यूज़ कर कर, तो नॉर्मली इसको हम यूज़ कहाँ पर करते हैं, कोई हमें फिक्स असेट्स परचेज करनी है, हमें कोई डिबेंचर्स हैं, प्रेफरेंस शेयर्स, उनका रिडेम्पशन करना है, अपने डिविडेंड्स की पेमेंट करनी है, हमें बहुत ज़्यादा लॉस हो गया है उसको कवर करना है, लेकिन हम सारे के सारे कैश को, सारे के सारे फंड को वहाँ यूज़ नहीं करते, हम कुछ अमाउंट को बचा लेते हैं जो कि हम कह सकते हैं अपनी वर्किंग कैपिटल को हम इंक्रीज करने के लिए, अपनी जो डे बाय डे एक्टिविटीज़ होती हैं उनको पूरा करने के लिए यूज़ करते हैं, उनको फाइनेंस करने के लिए यूज़ करते हैं। तो बेसिकली यूजेस ऑफ फंड कहाँ कहाँ होते हैं? सबसे पहला यूज़ क्या है, परचेस ऑफ फिक्स असेट्स और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए पहला यूज़। दूसरा है redemption of debentures and preference share holders, ये भी हो गया। तीसरा है repayment of long term loans, चौथा है पेमेंट ऑफ डिविडेंड्स, फिफ्थ है मीटिंग लॉसेस फ्रॉम ऑपरेशंस, मतलब आपने कोई बिजनेस में लॉस लिया है तो उसको कवर करने के लिए, और लास्ट है financing the increase in working capital, कि अपनी वर्किंग कैपिटल को फाइनेंस करने के लिए, उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए, उसको इंक्रीज करने के लिए हम यूज करते हैं फंड्स का। अब नेक्स्ट है कि Statement of Change In Financial Position cash basis. अब आपकी कह सकते हैं जो स्टेटमेंट ऑफ चेंज होती है फाइनेंशियल पोजीशन, इसके अंदर दो बेसिस होते हैं, एक होता है आपका कैश बेसिस, दूसरा होता है आपका वर्किंग कैपिटल बेसिस पे। तो अगर हम बात करें कि Statement of Change In Financial Position के बारे में कैश बेसिस के ऊपर, so the cash basis of change in financial position to extend close to the cash flow. तो कह सकते हैं हमारा जो स्टेटमेंट ऑफ चेंज है ना इन फाइनेंशियल पोजीशन की कैश बेसिस पर, ये काफ़ी हद तक आपके कैश फ्लो के बराबर या कह सकते हैं उससे मिलती जुलती उसके सिमिलर ही काम करती है या उसके जैसे ही अपने इफेक्ट को शो करती है। This statement first take revenue and then remove all non cash revenue and all cash related revenues which are not recognised in computing revenues. तो इसका काम क्या है, सबसे पहला काम क्या करती है ये, कैलकुलेट करेगी एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर जितने भी आपके रिवेन्यू है ये तो ऐड करेगी, किसको रिमूव करेगी आपके नॉन कैश रिवेन्यू को, और इसके साथ ही साथ उनको भी ढूंढेगी, उन ट्रांजेक्शन्स को रिकॉग्नाइज करेगी जो आपकी रिवेन्यू की थी लेकिन जो अभी तक रिकॉग्नाइज नहीं थी। तो स्टेटमेंट क्या करती है जब कैश बेसिस पे काम करते हैं, हम यहाँ पर सबसे पहले अपनी रिवेन्यूज़ को कैलकुलेट करते हैं, उनको फर्स्टली चेक करते हैं, उसके बाद जो भी नॉन कैश रिवेन्यूज़ हैं उनको रिमूव कर देते हैं, और उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे पास ऐसी कौन-कौन सी ट्रांजेक्शन थी जो कंप्यूटिंग ईयर्स के अंदर जब हमने रिवेन्यू को कैलकुलेट किया तो उस टाइम हम उनको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए थे। तो यहाँ पर बेसिकली हमारा वर्क क्या होता है कि यहाँ हमें देखना होता है कि हमारे पास कितना रिवेन्यू, कितना कैश हमने जनरेट किया है अंडर रिवेन्यू हेड के अंदर। यहाँ पर हम कह सकते हैं सिर्फ बात क्या करते हैं आपके कैश बेसिस की, आपके रिवेन्यू की। So cash is generated under revenue head without bothering whether such revenue pertains to current year, previous year, next year. तो जब कैश बेसिस की बात करें, हम ये बात नहीं करेंगे कि हमारा जो रिवेन्यू है वो लास्ट ईयर का है, करंट ईयर का है, फ्यूचर ईयर का है। पेमेंट हमारे पास आनी चाहिए बस, पेमेंट कैसे भी हो, उन सभी को Statement of Change In Financial Position के अंदर रिकॉर्ड किया जाएगा अगर हम कैश बेसिस का यूज कर रहे हैं। इनको मतलब होता है सिर्फ एक चीज से, कैश से, चाहे वो रिवेन्यू वो कैश कैसे भी आए, चाहे हमारे पास फ्यूचर का रिवेन्यू आ रहा है, पास्ट का रिवेन्यू आ रहा है, या आपके पास करंट का रिवेन्यू आ रहा है।
इसी के अंदर हम बात करेंगे अब कि हम एक्सपेंसेस भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या हमारे पास एक्सपेंसेस हैं। उन एक्सपेंसेस के अंदर जो भी नॉन कैश एक्सपेंसेस हैं उन सभी को रिमूव कर देंगे और फिर हम रिकॉग्नाइज करेंगे वो एक्सपेंसेस जो कि रिकॉग्नाइज नहीं हो पाए थे हमारे जब हम उन एक्सपेंसेस को कंप्यूट कर रहे थे। और एक्सपेंसेस यहाँ पर किसी भी तरीके के हो सकते हैं, चाहे आपका करंट ईयर का है, चाहे आपका प्रीवियस ईयर का है, चाहे आपका फ्यूचर का है। तो यहाँ पर किसी भी तरह का रिवेन्यू हो, किसी भी तरह का एक्सपेंस हो इन टर्म्स ऑफ कैश, उसको रिकॉर्ड किया जाता है। तो अगर हम इसकी एक लिमिटेशन की बात करें, इसमें एक कमी की बात करें, डिमेरिट्स की बात करें, the main limitation और shortcoming of this method is failure to segregate current year income expenses with the other year income. क्योंकि मैंने क्या कहा, जब कैश बेसिस की बात करें, रिवेन्यू हो चाहे हमारा एक्सपेंस हो, किसी भी साल का हो, हर कुछ सब कुछ एक साथ रिकॉर्ड किया जाता है। तो हमें पता ही नहीं लग पाता कि हमने इस साल कितना एक्सपेंस किया है या हमने इस साल कितना रिवेन्यू जनरेट किया है, कि सारी वैल्यूज तो एक साथ होती है इसके अंदर, ये सेग्रीगेट ही नहीं करता हमारे ईयर को एक दूसरे के साथ। तो ये सबसे इसकी कह सकते हैं जो लिमिटेशन है कैश बेसिस की इस मेथड की। अब दूसरा ऑप्शन क्या होता है आपके पास, Statement of Change In Financial Position, कौन से बेसिस पर, वर्किंग कैपिटल बेसिस। अब वर्किंग कैपिटल होता है क्या, पहले आपको ये बता दूँ। अब जैसे आपके पास एक कंपनी के पास 100 के करंट असेट्स हैं, 100 रुपीस की उसके पास करंट लाइबिलिटी है, करंट असेट्स ज़्यादा हैं, करंट लाइबिलिटी कम है। तो इस कंडीशन में डिफरेंस क्या आएगा आपके पास, प्लस ट्वेंटी डिफरेंस आएगा, ये बन गया आपका वर्किंग कैपिटल। तो इस कंडीशन में कहेंगे हमारे पास एक पॉजिटिव वर्किंग कैपिटल है, कंपनी ग्रोथ कर रही है। ओके, अगर अभी मैं बात करूं कि मेरे पास करंट असेट्स है वो हंड्रेड रुपीस है, करंट लाइबिलिटी मेरे पास वन एटी रुपीस है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, जब मैं करंट असेट्स के अंदर से करंट लाइबिलिटी को माइनस करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर क्या आएगा, मेरे पास यहाँ पर माइनस एट्टी वर्किंग कैपिटल आ जाएगा। अब मेरी वर्किंग कैपिटल माइनस में हो चुकी है, तो मैं कहूँगा तो मेरा फर्म्स है वो डिक्लाइन हो रहा है धीरे धीरे, उसकी जो परफॉर्मेंस है वो धीरे धीरे गिर रही है। तो ये कॉन्सेप्ट होता है आपका वर्किंग कैपिटल का। As earlier stages, our main fund flow statement excludes all past and future items and follow accrual and matching concept. तो हमारे पास जो फंड फ्लो स्टेटमेंट होता है, फंड फ्लो बात करता है कि हम सिर्फ किसको एक्सक्लूड कर रहे हैं, पास्ट को, फ्यूचर को। इंक्लूड किसको करते हैं, सिर्फ प्रेजेंट ट्रांजेक्शन्स को इंक्लूड करता है आपका फंड फ्लो स्टेटमेंट। क्या देखता है कि उस साल के अंदर जो भी ट्रांजेक्शन्स हुई हैं वो सिर्फ उनको रिकॉर्ड करता है। एनी सच आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस और प्रीपेड एक्सपेंसेस और income receive in advance are adjusted in a separate statement called working capital statement. अब इसके साथ ही साथ है कि अगर हो सकता है मैं फंड फ्लो स्टेटमेंट बना रहा था, बाय चांस मेरे पास फंड फ्लो स्टेटमेंट है, अब मेरे पास हंड्रेड रुपीज़ आए, किसके थे ये? मेरे लास्ट ईयर का रिवेन्यू था जो मेरे को अब मिला है। तो इसका मैं क्या करूँगा, क्योंकि फंड फ्लो स्टेटमेंट सिर्फ करंट ईयर को शो करता है, तो जो मेरे पास क्या कह सकते हैं मैंने पे करा है नेक्स्ट ईयर की पेमेंट दो सौ रुपये, जो मेरे को नेक्स्ट ईयर मैं उसकी सर्विस लूंगा उसके लिए मैंने एक एडवांस बुकिंग कर दिया, उसकी पेमेंट कर दिया, इसको कहाँ शो करूंगा? तो इन सभी खर्चों को, इन सभी इनकम्स को मैं कहाँ शो करता हूँ? अपनी एक अलग से एक स्टेटमेंट के अंदर, एक रिकॉर्ड के अंदर शो करता हूँ, जिसे मैं वर्किंग कैपिटल स्टेटमेंट कहता हूँ। Okay, so fund flow statement under this method is prepare in two stages. हमारी अब जो कह सकते हैं फंड फ्लो स्टेटमेंट होती है, इसको हम Statement of Change In Financial Position को दो मेथड पर या दो स्टेजेस पर तैयार करते हैं। तो सबसे पहली स्टेज हमारे पास क्या होती है, एक तो होती है फिक्स असेट्स को हम देखते हैं परमानेंट कैपिटल के हिसाब से, और दूसरी जगह हम देखते हैं करंट असेट्स को करंट लायबिलिटी के हिसाब से कंपेयर कर कर। अब हो सकता है किसी कंपनी ने कह सकते हैं हंड्रेड रुपीज परमानेंट कैपिटल का यूज कर कर रेज करे, लाइक उसने शेयर कैपिटल यूज करी हो, रिजर्व यूज करे हो, लॉन्ग टर्म लोन। सौ रुपये मैंने रेज करे और उससे मैंने कितने की फिक्स असेट्स परचेज कर ली, मैंने एटी की फिक्स असेट्स परचेज कर ली, मेरे पास ट्वेंटी रुपीज़ बचे। या कह सकते हैं मेरे पास जो करंट लाइबिलिटी थी हंड्रेड रुपीज़ की है, जो मेरे पास करंट असेट्स है वो वन ट्वेंटी रुपीज़ के हैं, तो डिफरेंस क्या है ट्वेंटी का। तो ये मेरा वर्किंग कैपिटल हो जाएगा। ये वो फंड है जिसका मैं यूज़ करूंगा अपनी कंपनी के डेली वर्किंग कैपिटल का अपनी जो रिक्वायरमेंट है उनको पूरा करने के लिए। So fund derives from permanent capital are reduced by the fund use the fix assets acquisition. तो हम जो भी फंड रेज करते हैं परमानेंट कैपिटल की हेल्प से, उसका कहाँ यूज करते हैं, हम उसका यूज करते हैं कि हम फिक्स असेट्स को परचेज करने के लिए। The balance is the amount available for working capital purpose. अब जो भी अमाउंट यहाँ पर जैसे बीस रुपये बच गए थे, तो बीस रुपये किसका यूज करूंगा, कहाँ पर यूज करूंगा, मैं इसका यूज करूंगा वर्किंग कैपिटल के लिए, मतलब अपनी डेली रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। The working capital statement shows the difference between the current assets and current liability. Thus the above format clearly brings how much of long-term funds used for working capital और how much short-term working capital is used for long-term purpose. तो आपने देखा कि हमारे पास क्या होता है, हमारे पास क्या मेथड है। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे पास परमानेंट कैपिटल से हमने कितनी कैपिटल रेज करी है, उस कैपिटल से हम अपने फिक्स असेट्स को परचेस करते हैं, एक्वायर करते हैं। जैसे हंड्रेड रुपीज़ का ये था, एट्टी के असेट्स परचेस कर लिए, मेरे पास कितने का डिफरेंस बचा, ट्वेंटी रुपीज़ का। इस ट्वेंटी रुपीज़ को मैं कहाँ यूज़ करूँगा, अपनी वर्किंग कैपिटल के अंदर। एक तरह से कह सकते हैं आपके जो डेली एक्सपेंस होते हैं किसी कंपनी के अंदर, उनको पूरा करने के लिए, जो डेली रिकरिंग बेस पर किए जाते हैं।
और दूसरा पार्ट क्या था, दूसरी स्टेज क्या थी, करंट असेट्स और करंट लाइबिलिटी। अब करंट असेट्स क्या होगी, मतलब वो इनकम जो मेरी करंट ईयर की ना होकर प्रीवियस ईयर की या हमारे फ्यूचर की है, उनको मैं इसमें डाल दूँगा करंट असेट्स के अंदर। और करंट लाइबिलिटी के अंदर वो लाइबिलिटीज मेरी जो प्रीवियस ईयर या मेरे फ्यूचर की हैं, इनका जो डिफरेंस आएगा, उसका जो डिफरेंस आएगा करंट असेट्स में से करंट लाइबिलिटी का, वो आपका वर्किंग कैपिटल आ जाएगा। तो एक तरह से आपकी जो वर्किंग कैपिटल बेसिस है आपकी Statement of Change In Financial Position की, ये शो करती है कि हम परमानेंट कैपिटल से हमने जितनी रिवेन्यू जनरेट करी है, जितनी कैपिटल रेज करी है, उसका कितने का यूज़ हम अपनी वर्किंग कैपिटल के लिए कर रहे हैं, या कितनी हमारे पास जो शॉर्ट टर्म वर्किंग कैपिटल थी हम उसका कितना यूज़ कर रहे हैं अपने लॉन्ग टर्म पर्पस को पूरा करने के लिए। तो ये होता है आपका वर्किंग कैपिटल बेसिस। अब आपका fund flow versus other financial statement. अब हमें कंपैरिजन करना है एक तरह से आपकी फंड फ्लो स्टेटमेंट का और आपकी अदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, कि वो कैसी एक दूसरे से सिमिलर है, क्या उनके अंदर सिमिलरिटीज और क्या उनके बीच में एक डिफरेंशिएट है। तो सबसे पहला हमारा जो डिफरेंस हम देखेंगे वो देखेंगे फंड फ्लो और आपकी कैश फ्लो के अंदर। तो अगर फंड फ्लो की बात करता हूं तो fund flow statement is used to understand long term stability of business, लेकिन आपकी जो कैश फ्लो होती है वो शॉर्ट टर्म स्टेबिलिटी के लिए यूज करी जाती है। क्योंकि फंड फ्लो के अंदर मैं क्या करता हूं, मैं करंट ईयर की बात कर रहा हूं, पास्ट की बात कर रहा हूं, फ्यूचर की बात कर रहा हूं। जो मेरी अदर है उनको मैं वर्किंग कैपिटल में शो कर दूँगा, और अगर करंट की है तो उसको मैं फंड फ्लो में शो कर रहा हूँ। लेकिन जब मैं बात करूंगा, अ, कह सकते हैं कैश फ्लो की, तो वहां पर मैं सिर्फ और सिर्फ अपने करंट ईयर की बात करूंगा। तो ये शॉर्ट टर्म स्टेबिलिटी दिखाती है और fund flow long term stability दिखाती है। अब जबकि आपकी जो कैश फ्लो है उसके थ्रू हम एग्जैक्टली प्रॉफिट को कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमने एक साल के अंदर कितने प्रॉफिट को अर्न किया है, लेकिन आपकी जो फंड फ्लो स्टेटमेंट है उसके अंदर इसको कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि फंड फ्लो के अंदर हम क्या देखते हैं, हम अपने पास्ट के प्रॉफिट, फ्यूचर के प्रॉफिट सभी को एक साथ लेकर चलते हैं, तो उस चीज़ को देख पाना पॉसिबल नहीं होता। तो ये तो आपके बेसिक डिफरेंस थे फंड फ्लो और कैश फ्लो के अंदर। अब हम देखते हैं कि आपके फंड फ्लो और आपके प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर क्या रिलेशन है, क्या सिमिलरिटीज है, क्या डिसिमिलरिटीज है। तो अगर हम दोनों की बात करें, through both of them are flow और period statement, profit and loss account excludes all capital related transactions like capital expenditure, capital receipts. तो आपकी जो कह सकते हैं आपकी जो पी एंड एल अकाउंट होता है वो आपके सारे के सारे कैपिटल के रिलेटेड जितनी भी ट्रांजेक्शन्स होती हैं उनको इग्नोर कर देता है। लेकिन आपका जो फंड फ्लो स्टेटमेंट होता है वो कह सकते हैं आपका कैपिटल हो चाहे रिवेन्यू हो, वो हर तरह की ट्रांजेक्शन्स को कंसीडर करता है अपने को प्रिपेयर करने के लिए। The only relationship between the two statement is both are concern with the fund raise through operating activities. इन दोनों में एक ही रिलेशनशिप है जो दोनों को कॉमन बनाता है, एक साथ लेकर आता है, कि इन दोनों का मेन कंसर्न होता है कि हम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के थ्रू फंड्स को रेज करें।
And the third difference is that to get funds from operating activities we use profit and loss account and perform some adjustment. और जब हम बात करते हैं कि हमें ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ के थ्रू फंड्स लेना है, तो वहाँ पर क्या करते हैं, हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर कुछ एक्टिविटीज़ को करते हैं, उसके अंदर उ-, उस चीज़ को, उस ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ को शो करते हैं, उस कह सकते हैं उस प्रॉफिट को कैलकुलेट करने के लिए। तो क्या डिफरेंस इसके अंदर, आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर और कैपिटल रिसिप्ट्स को इग्नोर करता है, फंड फ्लो आपके रिवेन्यू और कैपिटल दोनों को कंसीडर करता है। दोनों में एक सिमिलैरिटी है कि दोनों का मेन कंसर्न होता है किस तरह आप ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के थ्रू फंड्स को रेस करो। अब बात करते हैं हमारी बैलेंस शीट के साथ कि बैलेंस शीट और हमारा जो फंड फ्लो है इसमें क्या सिमिलैरिटी है। तो balance sheet show the figure as on particular date. Balance sheet हमें एक एग्जैक्ट पर्टिकुलर डेट के बारे में, उस डेट पर क्या फिगर थी हमारी ऑर्गेनाइजेशंस की, कितनी असेट्स थी, कितनी लाइबिलिटीज थी, उनको शो करता है। And fund flow statement show the period value. और जो आपका फंड फ्लो होता है वो एक पीरियड वैल्यू को शो करता है, वो एक स्पेसिफिक डेट पे नहीं चलता, वो एक ईयर पे चलता है, कह सकते हैं क्वार्टर पे चलता है, उस तरह चलता है, वो पीरियड दिखा देता है कि इस स्पेसिफिक पीरियड के अंदर आपकी फंड फ्लो स्टेटमेंट की क्या पोजीशन थी। While balance sheet values are normally positive, तो बैलेंस शीट के अंदर आपकी जो भी वैल्यू होती है वो हरदम पॉजिटिव आती है, क्योंकि इसमें आप दिखाओगे ना एक तरफ की एक तरफ असेट्स हैं, एक तरफ लाइबिलिटी है, तो जितने असेट्स आएँगे उसके हिसाब से आप अपनी लाइबिलिटीज को करोगे। लेकिन फंड फ्लो स्टेटमेंट जो होती है वो आपकी नेगेटिव भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि वो हरदम पॉजिटिव ही होकर चले। And third one is balance sheet is a single statement और fund flow statement is normally prepared in two stages which includes working capital statement. तो बैलेंस शीट तो सिर्फ एक पार्ट होती है, सिंगल स्टेटमेंट, लेकिन आपकी कह सकते हैं जो फंड फ्लो होती है वो दो पार्ट में होती है, एक आपका फंड फ्लो होता है और दूसरा आपका क्या होता है इसके अंदर वर्किंग कैपिटल स्टेटमेंट। तो ये थी आपकी fund flow versus other financial statement. अब देखते हैं कि importance of fund flow statement, इसकी क्या-क्या इंपॉर्टेंस है। तो सबसे पहला हमारे पास इंपॉर्टेंस क्या है, फाइनेंशियल पोजीशन। किसी भी कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन को एक्वायर करने के लिए, उसको चेक करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट किसकी होती है, इस फंड फ्लो स्टेटमेंट की। A profit or loss account statement or balance sheet does not explain the reason of change in company's financial position. तो अगर किसी की फाइनेंशियल पोजीशन चेंज हुई है, हो सकता है किसी के पास लास्ट ईयर हंड्रेड सी आर का प्रॉफिट रहा हो, इस साल सिर्फ अस्सी सी आर का बचा है, तो ये चेंज क्यों आया है? हमारी बैलेंस शीट, हमारा पी एंड एल इन चीज को शो नहीं करेगा, इन कॉजेज को शो नहीं करेगा कि क्यों कम हो रहा है। लेकिन इस कॉज को, इस रीजन को कौन शो करेगा, हमारा फंड फ्लो स्टेटमेंट। तो हमारी फाइनेंशियल पोजीशन को चेक करने के लिए रीजन क्या है उसके बारे में एग्जैक्टली हमें इन्फॉर्मेशन कौन प्रोवाइड करता है, हमारा फंड फ्लो स्टेटमेंट।
दूसरा है कंपनी एनालिसिस। अब किसी भी कंपनी को एनालाइज करना है कि देखना है कि उसके पास कितना कैश है, कितना वो प्रॉफिट गेन कर रही है, उस कंपनी का सिनेरियो क्या है, किस किस हिस्से से वो फंड्स को कलेक्ट करती है, किन सोर्सेज का यूज़ करती है, कहाँ उनका यूज़ कर रही है, वर्किंग कैपिटल कितनी है उसके पास, इन सभी चीज़ों को एग्जैक्ट क्लियर पिक्चर लेने के लिए, कंपनी को एनालाइज करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती है फंड फ्लो स्टेटमेंट की। इसके बाद मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट के पास अगर फंड फ्लो स्टेटमेंट अवेलेबल है तो उन्हें पता है कि उनको फ्यूचर में किस काम के लिए कितना रिक्वायरमेंट चाहिए, किस तरह अपनी रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकते हैं और किस तरह अपने जो भी उनके खर्चे हैं, लाइबिलिटीज़ हैं, उनको कम कर सकते हैं, किस तरह उन्हें कंट्रोल कर सकते हैं। क्योंकि हमारे पास एक कंप्लीट डेटा होता है कि हमारे फंड फ्लोज का किस कौन कौन सोर्सेज हमारे पास अवेलेबल, कौन कौन से बेटर ऑप्शन हो सकते हैं, ये सभी चीज़ें। नेक्स्ट है कि change in assets and liabilities. अब जब भी आपके असेट्स या लाइबिलिटीज़ के अंदर कोई चेंज होता है, कोई भी अप डाउन होता है, तो उसको कौन शो करता है एग्जैक्टली आपका फंड फ्लो स्टेटमेंट। ये दिखाता है कि आपकी जो वर्किंग कैपिटल के थ्रू उसको दिखाता है। वर्किंग कैपिटल अगर चेंज हो रही तो मतलब आपकी कैपिटल करंट जो आपके असेट्स थे या आपकी जो लाइबिलिटीज थी उनके अंदर कोई ना कोई चेंजमेंट हो रहा है। अब चेंजमेंट क्यों हो रहा है उसके बारे में भी आपको डेप्थ एनालाइज प्रोवाइड करता है ये आपका फंड फ्लो स्टेटमेंट कि अगर असेट्स बढ़ी हैं तो क्यों बढ़ी हैं, लाइबिलिटीज बढ़ी हैं घटी हैं तो क्यों बढ़ी हैं, उनके पीछे रीजन क्या है, क्या फैक्टर है उनके पीछे, उन सभी चीज़ों को। Next one is credit worthiness. So leading institution use the this method या this statement of a company to analyse the credit worthiness. अब किसी भी कंपनी क्रेडिट वर्थीनेस को चेक करना है, देखना है कि उसकी कितनी क्रेडिट वर्थीनेस है, उसको बाय चांस कोई इन्वेस्टर है, कोई कह सकते हैं लोन प्रोवाइडर है, तो वो देखेगा ना कि कंपनी क्रेडिट वर्थीनेस क्या है, क्या वैल्यू है उसकी। अगर उसमें कोई इन्वेस्ट कर रहा है तो गेन कर पाएगा, अगर कोई लोन प्रोवाइड कर रहा है तो उसकी रिकवर कर पाएगा, कंपनी क्या वैल्यू है, क्या उसकी वर्थ है मार्केट के अंदर। तो उन सभी चीज़ों को कैलकुलेट करने के लिए यूज़ करते हैं हम फंड फ्लो स्टेटमेंट का। तो ये आपकी यूनिट सिक्स थी जो कि खत्म होती है। I hope आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे इस यूनिट के। अगर आपको कोई इशू है, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं। और अब आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ। So stay tune, stay connected with ScoreMax.